अब में गेट को खोलूँगा अब कोई साउंड नहीं आ रहा है यह बंद कर दिया कोई साउंड नहीं मतलब यह इगनिशन ओन करने भी देना चाहिए था ना अब यह बंद कर तो आपके हिसाफ से गाड़ी बड़ी आया है कोई दिख़ाद नहीं है अब यह से की गाओं वाला एरिया है भाई गाड़ी हमारी गाओं में चलती है तो 180 mm भहुत होता है उसके साब से कहीं टकराती नहीं कोई दिक्कत आती नहीं और अपन चाचा से पूछ लेंगे कि उनको कोई प्रॉब्लम आती तो नहीं है इसके जो नीचे वाला मॉडल है उसमें वो दिया हुआ है जैसे यहां पर दे दिया है यह बड़ा खुबसूरत लगता है इसमें यह देखिए एक बड़ यहां से दिखा दूमें है हैडलाइट वगएरा आपको हैलोजनी मिलती है प्रोजेक्टर वगएरा नहीं मिलती है तो यह है सिंपल सा कुछ इसका बोनट एरिया साइड प्रोफाइल भी चले अलोई बेस मिलते ही नहीं है इसमें मिल जाते हैं आपको जो ओवर विय में है वो आपको अंदर से ही एड्जेस्स करना पड़ेगा अटो फोल्डेबल कुछ भी नहीं है इसमें बाट टॉप मोडल में थोड़ा सा वो स्पॉलर तो दिया हुआ है इनोंने रूफ रेल्स और दे देते हैं रूफ रेल्स नहीं पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिल जाते हैं तो यसी कुछ नॉर्मल से दिखती है यह और पीछे की तरफ आपन चले तो यह फिर से वही डिजाइन दिखा दे तो मैं आपको यह देखी यह इसकी जो टेल लाइट है इसके नीचे यह बड़ा प्यारा सा क्रॉम लगता है इसमे और यह है इसका बैक कैमरा और दो पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं वन और टू तो ऐसा यह बैसिक सा पीछे से दिखता है और यही जो मैं फिनिशिंग बता रहा था आपको क्रॉम की यह आपको इसके स्पॉयलर नों मिल जाती जो की काफी खुशूरत लगती है यह बड़ी 60 mm इसकी हाइट है और 1520 इसकी विट है तो विट तो जो है ना विट के साफ से दो बंदो के लिए गाड़ी अच्छी है पीछे बेटने के साफ से तीन फसा फुसके आप बेट या तो कोई दिक्कत नहीं हम तो गाव में रहने वाले हम बिटा देतें फसा के कोई दिक्कत न में और फ्यूल टेंग कैपिसेटी 28 लिटर के आती है इसमें आपकी अब हम आ गए हैं गारी के अंदर सबसे पहले इंटीर के अगर बात करें तो यह स्टीरिंग आपको पावर स्टीरिंग मिल जाता है लेधर मिल जाता है क्योंकि टॉप मोडल है लेफ्ट हैं स्टीरिंग स्टीरिंग मिल जाते हैं अब जाते हैं अचारी को गरता है यह अचके लाट बायर चापर बढ़ को और बढ़ को लगक्यों घैसपर ऐख आ मता है यह आपकोmot मिल जाती है है यह ट्विटर मिल जाता है यहां पर यह बेसिक सा दिया गया है जहां से कागस गिर गया है यहां पर वैनेटी मेर नहीं मिलता है यह ग्राब हैंडल दिया गया आपको मैनुवल ऐसी मिलता है इसमें आपको ऐसी के नीचे 12 वोल्ड का पावर सक्रिट मिल जाएगा यहां पर पेंड्राइब लगा सकते ऑप्शन दिया गया है यह कुछ रखा हुआ है अल्रेडी स्पेस बढ़िया है यह काप होल्डर है फाइव स्पीड मैनुवल गेर बोक्स हैं साथ ओन हो जाते हैं थोड़ा सा अकवर्ड बस एक ही चीज़ लगती है कि भाई यहां बेठे हैं अब आधात इंसान को यहां से पावर विंडो ऑपरेट करता है लेकिन इसके पावर विंडो के कंट्रोल यहां दे रखें यह राइट हैं यह लेफ्ट हैंड साइड वाला मैं तब यह हटके देने की कोशिश करी उन्होंने लेकिन सबके अपने अपनी चोई से लेकिन मुझे बड़ा अजीब लगा यह सबसे अच्छी बता हूं यहां पर दे रखी है जो की अच्छी लगती है बस यहां पर थोड़ा सा सूना पंड टाइप लगता है मैं आपको सबसे अच्छी चीज लगती है यहां पर जो सुजुकी लिखावा आता है वह थोड़ा प्रिमियम लगता है इस गाली के हिसाब से यहां से आप एड़्यस कर सकते हैं किलोमिटर ट्रेप एवरेज जो आपको देखना है टैज स्क्रीन सिस्टम के रिस्पोंस की बात करते है पन तो यह देखिए बढ़िया है मतलब सेग्मेंट के हिसाब से थोड़ा सा लैगी टाइप का फील होता है लेकिन इतनी जादा दिकत नहीं आती है मतलब आप अपरेट कर लेंगे चला लेंगे यह थोड़ा सा लैग होता है इसमें लेकिन इतनी जादा कोई प्रॉब्लम इसमें आपको एंडर ओटो एपल कारप्ले ब्लुटूथ करनेक्टिविटी और सब चीज़े मिल जाती है बस एकी चीज़े कि आपको इसमें कोई स्पीकर नहीं मिलता आपको ऊद्धी चीज एक और जीब लगी है मैं बताओं आपको जैसे देखिए अभी मैंने गेट कर रहा है मतलब चावी ओन कर रहा है मैंने अब देखें यह से मैंने चावी बंद कर दी अब मैं जैसे यह गेट ओन करूंगा यह साउंड सुन रहा है अब यह गेट खोला है इसलिए आ रहा है अब जैसे यह गेट को बंद कर रहा यह देखें साउंड बंद हो गया तो यह मत करा यह देखे आने लगा तो बस एसे में साउंड आ रहा है यह थोड़ा सा अजीब लगा मुझे कि मतलब दे देते और एक और चीज यह कि आपको यहीं से मैनुवली अजस्ट करना पड़ेंगे टॉप मॉडल में आपको एलेक्ट्री फॉल्डेबल एलेक्ट्री अजस्टेबर बाहर के जो वर यह नहीं दिये गये हैं तो ठीक है पेसा अच्छा लेना लेकिन नहीं दिये और एक और अच्छी चीज यह है कि रियर की तरफ रियर में क्या अलग हटकी दिया है वो मैं आपको दिखा देता हूं इसमें और हैना सीट बता दू मैं आपको इसमें लेदर सीट नहीं आती फैबरिक अपास्ट्रोफी की सीट आएंगी और यह कवर इन्होंने बहार से लगवा रखे हैं जो की काफी खुब है हाइट एजस्मेंट नहीं दिया गया है आपको और यह आपका फ्यूल लेड ओपनर डिगी ओपनर दोनों यहीं मिल जाता है चावी मैं आपको बता देता हूं यह इस टाइप की जो सुजुकी की नॉर्मल चावी आती वेसी ही मिलती है आपको बस एक चीज़ है जो बूट को आप एकसेस करते हैं इसको अनलोग करके बूट एकसेस नहीं होगा यहां तो यहां से बूट खोले या फिर पीछे जाके चावी रगा के बूट खोले तो यह अब हम आ गए हैं गाड़ी के रियर में मेरी हाइट 59 है आगे की सेट मैंने मेरे कोडिंग एड्यस कर रखी है बढ़िया स्पेस मिल जाता है ठीक ठाक यह इतना नीरूम बच रहा है मेरे पास थाई सपोर्ट बढ़िया है मतलब इस पेस अच्छा है दो लोग कमफर कम ही है मतलब ठीक ठाक हम पर तो दिक्कत नहीं है कि बीच में बच्चा बिठा देंगे तो यह देखिए पीछे भी है इन्हों ने क्रॉम में बड़ा खुब्सुरस्ता दोनों तरफ यह दे रखा है जो कि अच्छा लग रहा है ग्रैब एंडल एक यहां पर एक यहां पर आपको नीचे बॉटल होल्डर अगेरा का स्पेस नहीं दिया है बस यह जरा से स्पेस गेट पर दे रखा है दोनों तरफ जो थोड़ा वह सामान आप रख लें या मैनवली विंडो को आपको अपरेट करना पड़ेगा यह लौक अन्लॉक के लिए दे रखा है तो पीछे क कुछ ऐसा बेसिक सा यहीं से बता दूँ मैं आपको कि यह पार्सल ट्रे मिल जाती है आपको जो की बढ़िया है टॉप मोडल में मिलना ही चाहिए और यहां सी ऑप्शन दे रखा है आपको आप सीट को आगे की तरफ कर सकते हैं पूरा जब आपको सामानोमान लगेश बढ़ा दिये की ऊपर पार्सल ट्रे इसमें लगी हुई है कुछ इनहीं के तरफ से कुछ प्रॉब्लम आ गई थी बता रहते हैं मतलब जैसा नहीं कि गाड़ी में ही प्रॉब्लम है तो वह खोल ने रहा है वरना मैं आपको बता देता तो 270 लिटर का बूट इसमें आपको 2021 अगस्त में उस टाइम यह पांच लाग 25,000 के लिए अभी एक शोरूम प्राइज इसका जो है टॉप एंड का चार लाग 71,000 है और आपको ऑन रोड पांच लाग 40,000 तक पड़ेगी अच्छा मुझे एक बात बताईए इस गाड़ी के बारे में जैसे आप गाउं में तीन दो में अच्छा रहता तीन में दिक्कत आती होगी अब गाउं के इसाब से 180 एम की ग्राउंड क्लेरेंस है इसकी तो नीचे पत्थर वत्तर तो नहीं टकरा तक नहीं दिक्कत तो नहीं आती आपको इसमें और ड्राइविंग किसी लगती आपको इसको चलाने में बहुत मस अच्छा रखता है अल्टो और इसका कंपरिशन करें तो बतला अल्टो से आपको अल्टो से बहतर है और जैसे आपको पीछे समान और रखने में कोई दिक्कत तो नहीं आती है बहुत अच्छे से समान रखा जाता है अब फैमली पेक है आपको बढ़िया लगती गाड़ी तो इतना रिवी ठीक है तो गाइस देखा आपने यह घर की गाड़ी है वैसे मैंने आपको इंफोर्मेशन बता ही दिये जाधा तर और चाचा से भी मैंने पूछ लिया है उनको क्या लगता है क्या नहीं लगता है तो उम्मीद करता हूं गाइस आपको यह रिवीव के सब लासकू मैं आपके लिए थैंक यू सो मच गाइस पर वचिंग दे वीडियो